Hello madam, welcome back everyone. मेरा नाम है आशीष और आप देख रहे हैं Testy Codeiz channel. So guys, ASP.NET Core with Angular का ये हमारा सातवां पार्ट है और आज की इस वीडियो में बेसिकली सबसे पहले तो हम टेस्ट करेंगे हमारी जो एपीआई हमने बनाया था पोस्ट करने के लिए और गेट करने के लिए, उसको सबसे पहले टेस्ट करेंगे अपने स्वैगर में। स्वैगर क्या है, हमारी एक, अ, एपीआई टेस्टिंग टूल है जो कि ASP.NET Core inbuilt देता है जब भी आप प्रोजेक्ट क्रिएट करते हो, ठीक है। और आ-, साथ ही साथ आज की इस वीडियो में हम लोग बन-, क्रिएट करने वाले हैं फ्रंट एंड प्रोजेक्ट, क्योंकि हमने दो एपीआई बना ली है और इन दो एपीआई को पहले हम कंज्यूम करके देखेंगे, इम्प्लीमेंट करके देखेंगे कि Angular में कैसे वर्क करता है, ठीक है। क्योंकि जब भी कोई एग्जामिनर या जब भी कोई, अ, मान के चलो इंटरव्यूअर पूछता है कि, अ, how to integrate API in front end, back end to end end, how to communicate API with the front end, तो इन सारी चीज़ों का सवाल आपको इस वीडियो में मिल जाने वाला है, ठीक है। तो चलो हम स्टार्ट करते हैं और अगर वीडियो ज़्यादा लंबा हुआ तो इस वीडियो का एक पार्ट नेक्स्ट बन जाएगा, ठीक है। तो ऑलमोस्ट यहाँ पे सिक्स वीडियो हमारी अपलोड हो चुकी है और आप लोग का काफ़ी सपोर्ट हमको मिल रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। इस वजह से मैं और इंक्रीज हो रहा हूँ कि मैं और वीडियो बनाऊँ, ठीक है। और साथ ही साथ कुछ लोगों का कमेंट आ रहा है कि मीन स्टैक पे प्रोजेक्ट बनाना, तो ब्रदर पहले ये वाला प्लेलिस्ट पूरा कंप्लीट हो जाए then मैं उसको बना दूंगा, ठीक है। चलो <clears throat> अब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आते हैं अपने प्रोजेक्ट में जो कि हमने ओपन कर रखा है। हमारा फाइल एक्सप्लोरर में दिख रहा है ASP.NET Core with Angular 18 और ये हमारा ASP.NET Core with Angular नाम का SLN file है। इसमें हम डबल क्लिक करते हैं तो ये हमारा वि-, माइक्रोसॉफ्ट विजुअल स्टूडियो में ओपन होगा। बेसिकली हम इसे ओपन इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमें इसे रन करा के दिखाना है, आपको एपीआई टूल टेस्ट करा के दिखानी है, ठीक है। तो सबसे पहले एपीआई टूल को टेस्ट करा देते हैं, फिर हम प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं। तो एक काम करते हैं, हमारी एपीआई टेस्टिंग तो चलती रहेगी, ठीक है। हम सबसे पहले प्रोजेक्ट क्रिएशन का कमांड तब तक दे देते हैं, प्रोजेक्ट क्रिएट होता रहेगा तब तक हम एपीआई पे बात करते रहेंगे, ठीक है। तो इसको हम करते हैं मिनिमाइज और इसको एक स्टेप बैक आते हैं और यहाँ पर हम बनाने वाले हैं अपना नया प्रोजेक्ट, ठीक है। तो बेसिकली हम इसी पे जस्ट ओपन करेंगे C M D with the help of <clears throat> command, ठीक है। और यहाँ पे सी एल आई के हेल्प से हम प्रोजेक्ट क्रिएट करने वाले हैं। और मैं आपको बता दूं, मैंने अभी तक जितने प्रोजेक्ट बनाए हैं सारे के सारे C L I command based ही बताए हैं, कमांड लाइन इंटरफेस के हेल्प से ही बताया हूँ, ठीक है। तो अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है तो बाकी पुराने वीडियो भी देख सकते हो, ठीक है। अब हम यहाँ पर सिंपली कमांड देंगे प्रोजेक्ट क्रिएट करने का। तो सिंपली Angular का प्रोजेक्ट क्रिएट करना है तो आपको कमांड देना पड़ेगा N G new, N G Angular का कमांड होता है, न्यू मतलब नया, और यहाँ प्रोजेक्ट नेम आपको देना है। तो प्रोजेक्ट नेम आप क्या ही दे सकते हो, ठीक है। तो आप बना रहे हो प्रोडक्ट से रिलेटेड, तो मैं यहाँ सिंपली दे रहा हूँ front end, e com front end, ठीक है। मैंने दिया e com F R O N T, मैंने सिंपल इतना लिख कर एंटर कर दिया। अब यहाँ पे हमसे कुछ ये क्वेश्चंस पूछेगा, लेट सपोज पूछेगा हम फ्रेमवर्क कौन सा चूज करना चाहते हैं, और पूछ सकता है एस एस आर एक्टिवेट करना है कि नहीं, तो ऐसे कुछ क्वेश्चंस पूछ सकता है, ठीक है। बेसिकली मैं Angular Installation सबसे पहले इसलिए स्टार्ट किया क्योंकि मुझे पता है ये थोड़ा सा एक दो मिनट टाइम लेता है, ठीक है। तो वो एक दो मिनट टाइम यहाँ पे हमारा कंज्यूम हो जाएगा जब मैं एपीआई का टेस्ट करता रहूँगा, उस पर बात करते रहेंगे तब, ठीक है। तो यहाँ से आपको डाउन एरो से आप सिलेक्ट कर सकते हो आपका जो भी स्टाइल शीट का फ्रेमवर्क आप चूज करना चाहते हो। बट मैं यहाँ रिकमेंड करूँगा कि अभी आप बिगिनर हो तो आप CSS चूज करना, थोड़ा सा मीडिएटर हो तो सैस चूज कर सकते हो, ठीक है। तो मैं लेता हूँ CSS, और उसके बाद ये पूछ रहा है S S S S R चाहिए कि नहीं चाहिए। आप चाहो तो इसे नो कर सकते हो या चाहो तो आप एस भी कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, क्योंकि अभी आप इसको क्लाउड वगैरह पर नहीं डालने वाले हो, ठीक है। तो आप इसके लिए मेटा डेटा से रिलेटेड कुछ भी आप काम करने वाले नहीं हो, तो परेशान बिल्कुल मत होना, ठीक है। तो ये क्या होगा, ये हमारा प्रोजेक्ट क्रिएट करना शुरू कर देगा और आप देख सकते हो यहाँ पे लेटेस्ट वर्जन आएगा हमारा app dot config dot T S आ रहा है, app app dot route dot T S आ रहा है, ठीक है। इसका मतलब है हमारा Angular 17 के अब भी रहेगा, और मैंने बोला है Angular 18, तो 100% Angular 18 ही यहाँ पर इंस्टॉल होगा, ठीक है। तो हम इसे करते हैं मिनिमाइज, और यहाँ पे आप देख सकते हो एक फोल्डर बन चुका है, इसके अंदर प्रोजेक्ट इंस्टॉल हो रहा है। जब तक प्रोजेक्ट इंस्टॉल होता है तब तक हम आते हैं अपने विजुअल स्टूडियो कोड पे, ठीक है। ये रहा हमारा, ओके, ये हमारा दो बार ओपन हो रखा है, तो हम एक बार इसको क्लोज़ कर देते हैं, ये फालतू दो बार चल रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ पर हमें सिंपली करना क्या है, हमें इसे रन कराना है। जैसे मैं इसे क्लिक करता हूँ तो अपना इनबिल्ट टर्मिनल ओपन करके स्टार्ट कर देगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने इसे रन कराया हूँ और आप देख सकते हो पिछले वीडियो में कि हमने माइग्रेशन क्रिएट किया था, और माइग्रेशन मैंने बताया था कोड फर्स्ट अप्रोच जब आप यूज़ करते हो और कोड फर्स्ट अप्रोच में जब भी डेटाबेस के साथ कनेक्टिविटी बनाते हो तो आपको माइग्रेशन करना पड़ता है, डेटाबेस अपडेट करना पड़ता है। तो यहाँ पे मोस्टली पर्सन अगर जो इंटरव्यूअर होते हैं वो पूछते हैं कि सबसे पहला क्वेश्चन उनका ये होता है कि आप कौन सा अप्रोच यूज करो, कोड फर्स्ट अप्रोच या डेटाबेस फर्स्ट अप्रोच। अगर आप कोड फर्स्ट अप्रोच बोले तो आपसे माइग्रेशन का कमांड पूछ लेगा, माइग्रेशन कमांड पूछेगा तो उसमें पूछेगा पार्शली कितनी क्लासेस क्रिएट होती है, तो इसमें आपको बताना है पार्शली दो क्लासेस क्रिएट होती है, फर्स्ट वन अप मतलब अप के लिए और दूसरा डाउन के लिए। जो हमारा अप होता है वो डेटा मैनिपुलेशन डेटा क्रिएशन के लिए होता है, और जो डाउन होता है जब आप कोई डिलीट करते हो तो उसके लिए हम डाउन का यूज़ करते हैं, ठीक है। अगर आप इधर यहाँ पे देखें तो आप देख सकते हैं ये हमारा डाउन है, ठीक है, और ये हमारा अप है। अब यहाँ पे हमारी पार्शली क्लास CRUD के अंदर क्या हुआ है, ओवरराइड हुआ है एक प्रोटेक्टेड टाइप की क्लास है, ठीक है। और यहाँ पर हमारा प्रोटेक्टेड टाइप टाइप का क्लास ओवरराइड भी हुआ है, यहाँ पे क्या हुआ है, डाउन हुआ है, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान से समझ के रखना। अभी हमारा देखो टर्मिनल ओपन हो चुका है, इसका मतलब हमारी एपीआई टूल रनिंग के लिए रेडी है, ठीक है। अभी यहाँ पे ब्राउज़र पे ओपन हो रहा है, आप देख सकते हो ये ऑटोमेटिक एक नया मतलब न्यू टैब पे ओपन ही करता है। और यहाँ पे जब न्यू टैब पे ओपन होगा तो अभी आ, देखना स्वैगर का यूआई एकदम अलग से ही रहेगा, ठीक है।
बेसिकली अगर आप एपीआई बनाते हो तो बहुत जल्दी रन होता है, लेकिन इसमें स्वैगर की एपीआई टेस्टिंग टूल है तो ये थोड़ा सा लोड होने में टाइम लग जाता है, ठीक है। अब आप देख सकते हो यहाँ पे हमारी दो एपीआई दिख रही है, प्रोडक्ट एंड प्रोडक्ट। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ गड़बड़ है, गड़बड़ ये है कि दोनों प्रोडक्ट प्रोडक्ट नेम से है, ये बहुत गड़बड़ बात है, ठीक है। तो एक को होना चाहिए गेट प्रोडक्ट और एक को होना चाहिए product. Let me check first thing, यहाँ पर हम आते हैं और जब यहाँ पे हम देखते हैं तो हमारा क्या है, प्रोडक्ट लिस्ट ऐड प्रोडक्ट, बहुत अच्छा है। और उसके बाद रिपोजिटरी पे अगर अपने आते हैं तो यहाँ पे हम देख लेते हैं, यहाँ पे हमारा है get all product and save product, ठीक है। तो ये दोनों हमारा चेंज है, लेकिन यहाँ पर हमारा ऐसा क्यों आ रहा है, प्रोडक्ट एंड प्रोडक्ट, ठीक है। इसको अभी हम देख लेते हैं कि ऐसा क्यों आ रहा है। वैसे तो इसे आना चाहिए गेट ऑल प्रोडक्ट, मैंने दिया गेट ऑल प्रोडक्ट आएगा, ओके ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। चलो हम इसको अभी फिक्स कर देते हैं। ये आपका गेट ऑल प्रोडक्ट जो हम हमने बनाया है, गेट ऑल प्रोडक्ट और सेव प्रोडक्ट, ठीक है, इसके हिसाब से आएगा। चलो तो फिलहाल यहाँ पे हमारा प्रोडक्ट एंड प्रोडक्ट दो चीज़ दिखा रहा है। लेट सपोज हम इसे टेस्ट करते हैं। सबसे फर्स्ट वाला ट्राई इट आउट है, बेसिकली गेट करने के लिए है। जैसे मैंने जस्ट क्लिक किया और क्लिक करने के बाद एग्जीक्यूट पे क्लिक कर रहा हूँ। अब एग्जीक्यूट पे जब मैं क्लिक करता हूँ तो देखता हूँ हमा, हमारा जो भी डेटाबेस में डेटा दिखाता है कि नहीं। ये देखो दिखा दिया ये, क्योंकि ये हमारा गेट मेथड है, सिंपल सी बात है। ये एक प्रोडक्ट जो कॉल हो रहा है गेट मेथड है, और यहाँ पर हमारा प्रोडक्ट नेम पे ये आया, प्राइस पे आया, ये आया, और डिस्क्रिप्शन पे हमारी कुछ डिटेल्स आ गई है, रेटिंग पे हमारी फोर आ गई है, स्टेटस ट्रू है, ठीक है। और अगर हम जब इंसर्ट की बात करते हैं तो यहाँ पे अगर मान लो मैंने ट्राई इट आउट करता हूँ तो अब ये फिर से आ रहा है कि आप यहाँ पे डेटा इंसर्ट करो। तो चलो एक दूसरा डेटा इंसर्ट करता हूँ। पिछली बार मैंने एम आई फ़ोन किया था, ठीक है, अब की मैं कर देता हूँ मोटो फ़ोन, मोटो जी थर्टी फोर, ठीक है, फाइव जी, मैंने यहाँ लिख दिया फाइव जी, और यहाँ प्राइस इसका दे दे रहा हूँ मैं फिफ्टीन थाउजेंड, और यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में मैं दे रहा हूँ कि ये आ, क्या है, मोटोरोला का फ़ोन है, Motorola phone lite five one twenty eight G B RAM, sorry ROM eight G B RAM. Just dummy मैं डेटा फिल कर दे रहा हूँ यहाँ पे। और इसकी रेटिंग क्या है, थ्री पॉइंट फाइव है, मैं इसे थ्री रखता हूँ अभी, ठीक है, और स्टेटस ट्रू रखता हूँ और मैं इसे एग्जीक्यूट करता हूँ। मैंने एग्जीक्यूट पे जैसे क्लिक किया, ये हमारा एग्जीक्यूट हुआ, ठीक है, एग्जीक्यूट हो गया। आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करते हैं, चेक करते हैं, यहाँ पे 200 ओके आया है और यहाँ दिखा दिया कि हाँ ये आपका डेटा, ये ये डेटा आपने बॉडी में पास किया है और आपका स्टेटस क्या रहा, सक्सेस रहा। चलो भाई सक्सेस रहा तो ठीक है, इसका मतलब गेट करूँगा तो मुझे दो डेटा दिखेगा। तो मैं फर्स्ट वाले फिर से आता हूँ, ठीक है, इसको मैं क्लोज़ करता हूँ और फर्स्ट वाले पे आता हूँ और अगेन एक सेकेंड, अगेन मैं एक काम करता हूँ, ये तो पोस्ट का हो गया, अगेन एग्जीक्यूट करता हूँ इसे, ठीक है। जैसे मैंने एग्जीक्यूट किया तो अब आप देख सकते हो एक पहला वाला डेटा हमारा एम आई के फिफ्टी आई है और दूसरा क्या है Moto G thirty four five G. तो यहाँ पे दो डेटा आपको प्रॉपर दिख रहे होंगे। आप इसे चाहो तो डाउनलोड भी कर सकते हो, आपका ये डेटा एज ए डाउनलोड भी हो जाएगा फॉर्मेट में, ठीक है। बट मुझे अभी डाउनलोड वगैरह नहीं करना। और ये जो हमारा गेट, ये जो मेथड का नेम आ रहा है, ये राउट, इस राउट को मैं भी फिक्स करूँगा, ठीक है। और सबसे पहले देख लेता हूँ हमारा Angular इंस्टॉल हुआ कि नहीं। तो आप देख सकते हैं Angular इंस्टॉल हो गया और आपका जब इंस्टॉल हो जाएगा तो package install successfully, successfully initialize git का ऑप्शन आएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको करना कुछ नहीं, सी डी स्पेस और एक बार टैब प्रेस करोगे, सेकेंड टाइम टैब ये, ठीक है, टैब जब प्रेस करोगे तो आपके प्रोजेक्ट का नाम आएगा यहाँ पे, तो आप उसको एंटर कर देना। एंटर करने के बाद अब आपको टाइप करना है कोड स्पेस डॉट। जैसे ही कोड स्पेस डॉट लिखोगे ये आपका प्रोजेक्ट ओपन हो जाएगा आपके विजुअल स्टूडियो कोड में, जो कि ब्लू कलर से आइकन है इसका, आप देख सकते हो इसका ब्लू कलर से आइकन है, इसका पर्पल कलर से आइकन है, ठीक है। तो अब आ, अभी आपको यहाँ पर आपको सारे प्रोजेक्ट की हायरार्की दिख रही है जो कि हमारा Angular के साथ वर्क करता है, ठीक है। फिलहाल अभी हम आपको दिखा देते हैं कि कौन सा वर्जन इंस्टॉल हुआ है। तो जब हम आते हैं यहाँ पे पैकेज डॉट जेसन पे क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हो Angular का 18.2.0 वर्जन हमारा इंस्टॉल हुआ है, जो कि एकदम लेटेस्ट है और हम इसी पे पूरा पूरा वर्क करने वाले हैं, ठीक है। अगर आपको इसको चेक करना है कि ये सही में मतलब प्रॉपर सही है, कोई गड़बड़ तो नहीं है, तो आप यहाँ पे रन करा के देख सकते हैं N G serve hyphen O या N G S hyphen O, ये कमांड जैसे हिट करेंगे ये आपका प्रोजेक्ट रन हो जाएगा। रन होगा कौन से पोर्ट में, four two double zero port में, ठीक है। तो four two double zero port पे जब रन होगा तो इसका आपको आउटपुट दिख जाएगा। अभी जस्ट इसे मैंने रन कराया है और अभी तुरंत में ये ब्राउज़र पे आपको देखने को मिल जाएगा। इसको यहाँ से करता हूँ डिसमिस, ठीक है। ऑलमोस्ट यहाँ पे हमारा फ्रंट एंड इंस्टॉल हो चुका है। अभी हम इसमें इंप्लीमेंट करने वाले हैं बूटस्ट्रैप, ठीक है। तो अभी आप देख लो लोकल होस्ट 4200 पे ये पोर्ट हो रहा है और यहाँ पे हो रहा है लोकल होस्ट 7264 पे, ठीक है। ए पी आई 64 पे हो रहा है और हमारा फ्रंट एंड हो रहा है 4200 पे। आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा Angular भी सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। अभी हमें इसमें ऐड करना है क्या, बूटस्ट्रैप। तो यहाँ सिंपली लिखेंगे गेट बूटस्ट्रैप डॉट कॉम और यहाँ पे हमारे बूटस्ट्रैप की ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगी गेट बूटस्ट्रैप डॉट कॉम की। और यहाँ से मैं उठाऊंगा सी डी एन, जस्ट इसे कॉपी आइकन पे क्लिक करूँगा तो ये कॉपीड हो जाएगा। और अगेन आऊँगा अपने विजुअल स्टूडियो कोड में एस आर सी के अंदर index dot H T M L पे, ठीक है। और लिंक टैग के नीचे जस्ट इंटर करके पेस्ट कर दूंगा और पेस्ट करने के बाद इसे मैं करता हूँ सेव। अगेन <clears throat> आता हूँ ब्राउज़र पर और दूसरा जो हमारा जे एस की फ़ाइल है स्क्रिप्ट टैग में, इसको भी करता हूँ कॉपी और यहाँ पर आता हूँ रूट के जस्ट नीचे, आप जहाँ पे ऐप रूट क्लोज हो रहा है, ऐप रूट एलिमेंट, उसके जस्ट नीचे आपको पेस्ट करके सेव कर देना है। और जब आप सेव कर दोगे तो ये क्या होगा कि आपके मतलब आपके प्रोजेक्ट में एक तरीके से ये समझो कि ये बूटस्ट्रैप सक्सेसफुली इंस्टॉल हो जाएगा, ठीक है। और सक्सेसफुली इंस्टॉल हो जाएगा, इसका मतलब एक चीज़ ध्यान में रखना कि मैं सी डी एन यूज़ कर रहा हूँ। सी डी एन हमेशा तभी वर्क करेगा जब आप प्रॉपर इंटरनेट से कनेक्टेड रहोगे। अगर आप इंटरनेट से कनेक्टेड नहीं रहोगे तो आपका सी डी एन काम नहीं करेगा, ये चीज़ ध्यान रखना। अगर आपको लोकल इंस्टॉल करना है तो आप सिंपली यहाँ पर लिखे गए टर्म्स एंड कंडीशन को पढ़ सकते हो या गेटिंग स्टार्टेड पे क्लिक कर सकते हो। ये कमांड आप कॉपी करना और कॉपी करके टर्मिनल पे पेस्ट कर देना। उसके बाद इसके कुछ स्टेप्स होते हैं वो भी मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो ऑलमोस्ट ये वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है, तो आज की वीडियो में बस इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट वीडियो में सबसे पहले तो मैं अपनी ए पी आई ठीक करूँगा, जिसमें गेट प्रोडक्ट लिखा आएगा और इसमें ऐड प्रोडक्ट लिखा आएगा, ठीक है। इसको ठीक करेंगे, फिर हम अपने फ्रंट एंड पे थोड़ा सा टेबल्स वगैरह बनाएंगे और एक फॉर्म बनाऊंगा, फॉर्म वगैरह को इम्प्लीमेंट करूंगा कि कैसे ए पी आई के साथ कनेक्ट करते हैं और कैसे डेटा हम सेव कराते हैं फ्रंट एंड से ए पी आई के थ्रू डेटाबेस में, ठीक है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, keep practice, keep coding, take care.